Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में बात करने वाले हैं BA program 6 semester, ठीक है। हिंदी का लेके आया हूँ फ्रेंड, सब्जेक्ट है मैं हिंदी सिनेमा और उसका अध्ययन 6 semester वाले बच्चों का है ये फ्रेंड, BA program वाले बच्चों का। तो इसमें आपको पता है कि आपका एडमिट कार्ड आ चुका है फ्रेंड, और 7 तारीख से हिंदी सिनेमा और उसके अध्ययन का पे, पेपर है फ्रेंड। तो इसलिए मैं फटाफट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो कराने वाला हूँ। तो इसमें आपको आपको पता है कि आपके सिलेबस में 4 फिल्मों के बारे में वर्णन किया गया है, क्योंकि हिंदी सिनेमा है तो उसमें फिल्मों के बारे में आना लाजमी है फ्रेंड। तो इसमें 4 फिल्म है जो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं फिल्म, और आना आना पक्का 100% इन 4 फिल्मों में से एक फिल्म के बारे में संक्षेप वर्णन पूछेगा पूछेगा। तो पहली फिल्म है दीवार, दूसरी है mother India, तीसरी है mugale ajam और चौथी है फ्रेंड pk। ठीक है फ्रेंड, इन ये जो प्रसिद्ध प्रसिद्ध फिल्में हैं इनके बारे में चारों में से एक फिल्म तो पक्का आना आना 100% मैं लिख के देता हूँ फ्रेंड, इन फिल्मों में से एक आना आना है। तो इसमें से जो दीवार फिल्म है इसके आने के ज़्यादा चांस है, इसलिए मैं ये करा रहा हूँ फ्रेंड, और बाकी को भी मैं कराने वाला हूँ फिल्म। तो जल्दी कल परसों तक आपको सारी वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तो फिल्म दीवार देख लेते हैं। तो फिल्म दीवार 1975 में रिलीज़ की गई थी, ठीक है। 1975 में ये फिल्म बहुत प्रसिद्ध हुई थी, ठीक है। तो इसके फटाफट डिटेल देख लेते हैं। रिलीज़ दिनांक थी 24 जनवरी 1975, ठीक है। और फिल्म का नाम था दीवार, हिंदी में बनाई गई थी फ्रेंड, और निर्देशक थे यश चोपड़ा, ठीक है। और निर्माता थे गुलशन राय, लेखक थे सलीम खान और जावेद अख्तर। जो लेखककार थे वो क्या थे, सलीम खान और जावेद अख्तर। संगीतकार कौन थे, राहुल देव बर्मन, जिन्हें हम आर डी बर्मन के नाम से भी जानते हैं। गीतकार कौन है, साहिर लुधियानवी, ठीक है। और बजट कितने था इस फिल्म का, 1.30 करोड़ रुपए। दुनिया भर में ये कितना पैसा कमाई थी, 7.50 करोड़। और IMDb rating इसकी थी 10 में से 8.1। मुख्य कलाकार कौन थे, अमिताभ बच्चन। फिल्म में नाम था उनका विजय वर्मा था फ्रेंड, ये गलत शर्मा लिखा गया है, विजय वर्मा नाम था उनका। शशि कपूर जो रवि वर्मा का नाम किरदार निभा रहे थे, और निरूपा राय जो उनकी माँ का किरदार निभा रही थी, और फिल्म में नाम था उनका सुमित्रा देवी, ठीक है। मदनपुरी सामंत का निभा रहे थे और मनोरंजन मनमोहन कृष्ण डीसीपी नारंग का किरदार निभा रहे थे। और जो गायक थी हमारी वो हमारी लेजेंड कौन थी, लता मंगेशकर, उषा मंगे मंगेशकर। आपको पता है कि इस, इनके गले में सरस्वती जी का वास था और उनको भारत रत्न से भी नवाजा गया था, ठीक है। लेकिन उनकी मृत्यु हो गई थी 6 फरवरी उन्नीस दो हज़ार बाईस, ठीक है आपको ये लिख भी देना है, ठीक है, करंट अफेयर की तरह। तो फिल्म तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिल्म देखते हैं, फिल्म की प्रस्तावना देखते हैं। तो फिल्म दीवार 1975 में रिलीज़ की गई थी, इसकी प्रस्तावना देखते हैं। हिंदी सिनेमा में यह फिल्म, ठीक है, 1975 में चौथी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी दीवार।
ठीक है फ्रेंड, 1975 में ये फिल्म बहुत प्रसिद्ध हुई। ठीक है फ्रेंड, बहुत लोगों ने इसको पसंद किया, इसकी कहानी को, इसके किरदार को, इसके गाने को, डायलॉग को, हर चीज़ को फॉलो। आपको पता है कि फिल्म दीवार की जो डायलॉग है फ्रेंड, आज भी वर्तमान समय में जो फिल्में बनती हैं या फिर जो भी मिमिक्री आर्टिस्ट वगैरह होते हैं, कॉमेडियन वगैरह होते हैं फ्रेंड, तो ये क्या करते हैं, मिमिक्री कर, मिमिक्री करते मिमिक्री करते हैं इन फिल्मों की। तो आप समझ लीजिए फिल्म कितनी प्रसिद्ध हुई थी। तो फटाफट देख लेते हैं। यह फिल्म 1975 में चौथी सबसे ज़्यादा कमा, काम कमाई वाली फिल्म थी। निर्देशक थे यश चोपड़ा। ठीक है, यश चोपड़ा द्वारा यह फिल्म 1975 में हिंदी सिनेमा की सबसे सफल फिल्मों में से एक थी। जो यश चोपड़ा की फिल्म थी उनमें से सबसे सफल फिल्म इनकी रही है पी दीवार। यंगरी यंग मैन, ठीक है, जो अमिताभ बच्चन ने जो किरदार निभाया था फ्रेंड, उसको इनके उन्हीं के नाम से उनको यंगरी यंग मैन के नाम से आज भी जाना जाता है। इस फिल्म ने अमिताभ बच्चन को यंगरी यंग मैन का खिताब मिला। इस फिल्म इस फिल्म ने अमिताभ बच्चन के करियर को नई बुलंदियों पर पहुंचा दिया और वो रातों रात क्या बन गए, स्टार बन गए फ्रेंड। इस फिल्म ने भारतीय सिनेमा की पूरी तरह से बदल दिया। ठीक है, अब भारतीय सिनेमा पूरे विश्व में प्रसिद्ध होने लगी थी। जब ये फिल्म बनाई गई फ्रेंड, तो इंडिया में तो फेमस हुई और बाकी जगह विश्व में जहाँ जहाँ चली ये फिल्म वहाँ पे इसकी सराहना की गई। अंडरवर्ल्ड डॉन हाजी मस्तान, ये फिल्म जो बनाई गई थी फ्रेंड, तो अंडरवर्ल्ड डॉन हाजी मस्तान था, उसके ऊपर ये फिल्म बनाई गई थी। ये रियलिटी फिल्म थी और रियल बेस पे बनी थी। यह फिल्म अंडरवर्ल्ड डॉन हाजी मस्तान के जीवन पर आधारित सच्ची घटना पे बनाई गई थी और इस किरदार को किसने निभाया था, अमिताभ बच्चन ने निभाया था और बहुत अच्छे ढंग से निभाया था। और इस फिल्म से ही अमिताभ बच्चन के रातों रात स्टार बन गए और फिल्मों ने उनके जीवन को ही पूरी तरह से बदल दिया। अब फिल्म की कहानी थोड़ा संक्षेप में डाल लेते हैं। तो फिल्म की कहानी है दो भाइयों की, जो अपने परिवार के अत्याचार को झेलकर ज़िंदगी में दो अलग अलग रास्ते चुनते हैं, जो दोनों के बीच दीवार खड़ी कर देता है। अब फिल्म देखते हैं आनंद आनंद वर्मा, ठीक है, ये अमिताभ बच्चन और शशि कपूर के पिताजी थे। मजदूर संघ के नेता थे और मजदूरों के हक के लिए वो लड़ाई लड़ते थे, पर फैक्ट्री मालिक उन इन, इस लड़ाई से उनको पसंद नहीं करते थे। क्या करते थे फ्रेंड, एक दिन ऐसा होता है कि मजदूरों की लड़ाई के लिए जो उनके पिताजी होते हैं आनंद वर्मा, ठीक है, फैक्ट्री में हड़ताल कर देते हैं। तो जो फैक्ट्री का मालिक होता है उनको डराने धमकाने लगता है कि अगर आप ये हड़ताल वगैरह करोगे, ठीक है, लड़ाई वगैरह करोगे तो हम आपको आपके परिवार को जान से मार देंगे। ठीक है, तो वो क्या करते हैं, जो आनंद वर्मा रहते हैं वो लड़ाई को नहीं लड़ते हैं, ठीक है, डर जाते हैं और बोलते हैं कि मैं अपने परिवार अपने परिवार और बच्चों को नहीं खो सकता। और फिर वो क्या करते हैं, लड़ाई को नहीं करते। तो लीडर होने के हिसाब से जो मजदूर होते हैं वो फ्रेंड, वो क्या करते हैं, एक तो लीडर थे ये मजदूरों के, तो मजदूरों को पता चलता है कि आनंद वर्मा ने लड़ाई लगने से छोड़ दिया है, तो वो क्या करते हैं, उन, उनके पीछे पड़ जाते हैं, आनंद वर्मा के पीछे पड़ जाते हैं फ्रेंड, ठीक है, उनको दौड़ाने लगते हैं, मारने लगते हैं। तो वो क्या करते हैं, आनंद वर्मा वहाँ से भाग जाते हैं, ठीक है, अपने घर परिवार को वहीं छोड़ दिया और वहाँ से वो भाग जाते हैं। तो जो मजदूर होते हैं तो क्या करते हैं फ्रेंड, उनके घर जाते हैं, उनके बीवी बच्चों को सताने लगते हैं और अमिताभ बच्चन के हाथ पर लिख देते हैं तेरा बाप चोर है, ठीक है। तो ये कहानी थी फ्रेंड। तो अब देखते हैं फिर मजदूरों को आनंद वर्मा के ऊपर गुस्सा आता है और उस परिवार पर हमला करने लगते हैं, ठीक है। मजदूरों से परेशान होकर आनंद वर्मा वहाँ से भाग जाते हैं और अपने परिवार को वहीं छोड़ देते हैं। मजदूर अपने परिवार को सताने, मजदूर उनके परिवार को सताने लगते हैं। मजदूरों से परेशान होकर आनंद वर्मा की पत्नी निरूपा राय यानी ठीक है सुमित्रा जो रहता है उनका नाम सुमित्रा रहता है, बच्चों को लेकर कहाँ आ जाती हैं, मुंबई आ जाती हैं। मजदूर विजय अमिताभ बच्चन के हाथ पर लिख देते हैं तेरा बाप चोर है। ये फिल्म बहुत, ठीक है, बहुत फेमस हुआ था फिल्म का डायलॉग तेरा बाप चोर है, ठीक है। अपने बच्चों, अपने बच्चों के पालन पोषण के लिए जो उनकी पत्नी होती हैं आनंद वर्मा की, वो क्या करने लगती हैं, मजदूरी करने लगती हैं। तो मजदूरी करते जो विजय होते हैं, जो बड़े होते हैं अमिताभ बच्चन, उनको ये पसंद नहीं आता और क्या करते हैं, वो भी क्या करते हैं, मजदूरी करने लगते हैं और बोलते हैं कि मैं अपने भाई को अच्छा आदमी बनाऊंगा, ठीक है। जिससे उनको उनका छोटा भाई रवि जो शशि कपूर पढ़ लिख कर अच्छा आदमी बन सके, इसलिए क्या करते हैं विजय और उनकी माँ दोनों लोग मजदूरी करने लगते हैं। अधिक पैसे के लालच में क्या होता है, जो विजय होते हैं यानी अमिताभ बच्चन होते हैं, वो क्या करने हैं, सोने की तरस तस्करी करने लगते हैं फ्रेंड, यानी गलत धंधों में आ जाते हैं। और वहीं से वो छोटा भाई रवि सच्चाई ईमानदारी से पुलिस बन जाता है, ठीक है, फिल्म में दिखाया गया। और इसी कारण से दोनों भाइयों के बीच दीवार खड़ी हो जाती है, क्योंकि एक बुरा एक ज, एक बुराई की तरफ चढ़ जाता है और एक तरफ एक अच्छाई ईमानदारी की तरफ आ जाता है फ्रेंड, ठीक है। और फिल्म दोनों भाइयों में तरकार तकरार शुरू हो जाती है, ठीक है फ्रेंड। फिर दोनों भाइयों में लड़ाई होने लगती है, ठीक है। एक जुर्म का रास्ता अपना लेता है, एक सच्चाई और ईमानदारी का रास्ता अपना लेता है, तो जंग तो होना ही था। तो ये फिल्म दिखाई गई थी फ्रेंड, ठीक है। तो इस फिल्म में कुछ इस फिल्म में, ठीक है, तो इस फिल्म में कुछ जो संवाद थे, जो डायलॉग वगैरह थे, उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो अमिताभ बच्चन के कुछ डायलॉग थे, विजय शर्मा नाम था उनका, सॉरी विजय वर्मा नाम था फिल्म में उनका। तो मैं आज भी फेंके हुए पैसे नहीं उठाता, जो फिल्म इसमें पाँच पाँच डायलॉग, आप चार पाँच डायलॉग लिख सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। तो दीवार फिल्म के कुछ जो चर्चित संवाद थे अमिताभ बच्चन के डायलॉग, उनको हम देखते हैं। तो पहला था, मैं आज भी फेंके हुए पैसे नहीं उठाता, आज खुश तो तुम बहुत हो गए। ये डायलॉग भी बड़ा फेमस हुआ था। इसे अपने जेब में रख ले पीटर, मैं चाबी अब तेरे ताला मैं अब तेरी चाबी जेब से निकाल के करूँगा, ठीक है फ्रेंड। आप जानते भी होंगे, आज मेरे पास बिल्डिंग है, प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है, तुम्हारे पास क्या है, बंगला है। ये फिल्म में तो सबसे ज़्यादा फेमस हुआ था फ्रेंड, ठीक है। तुम्हारे पास क्या है, शशि कपूर का फिर डायलॉग लिखते हैं, मेरे पास माँ है। कार से आने वाले अक्सर डर से आते हैं, शशि कपूर का डायलॉग है ये। यह दुनिया थर्ड क्लास डब्बा बन गई है, जगह बहुत कम है और मुसाफिर ज़्यादा। ये फिल्म का डायलॉग था। निरूपा राय यानी संवाद यानी सुमित्रा जी का देख लेते हैं। तुम भी तुम अभी इतने अमीर नहीं हुए कि बेटा कि अभी अपनी माँ को खरीद सको।
ठीक है, तुम अमीर इतने अमीर नहीं हुए बेटा कि अपनी माँ को खरीद सको, ये निरूपा राय का संवाद था। नई तकनीक, संभावना और चुनौतियाँ देख लेते हैं कि कैसे हुई। दीवार हिंदी सिनेमा की पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अमिताभ बच्चन को नई छवि निर्मित हुई और यह छवि आज तक दर्शकों के बीच बनी है। कैमरा 1975 में आपको पता अच्छे से कैमरे नहीं होते थे, लेकिन फ्रेंड उस समय भी अच्छे कैमरे ना होने के बाद भी जो यश चोपड़ा थे उन्होंने कितनी अच्छी फिल्म बना दी। तो इससे पता चलता है कि कैमरे, ठीक है, कैमरा उतना प्रभाव नहीं डालता है फिल्मों में जितना उसमें, ठीक है, कहानी, गीतकार, अच्छे साक्षर कलाकार, ठीक है, इन सब का रोल सबसे ज़्यादा अहम रखता है, ठीक है, जिससे पता चलता है कि फिल्म में ज़्यादा महत्वपूर्ण कैमरे नहीं है, ठीक है, कैमरा महत्वपूर्ण है फ्रेंड लेकिन उतना नहीं है। अगर आपको पता है कैमरा अच्छा है, फिल्म में संगीत अच्छा नहीं है, डायलॉग अच्छा नहीं है, कलाकार अच्छा से नहीं है, तो फिर वो फिल्म चलेगी नहीं, ठीक है। तो अच्छे फिल्म के लिए क्या होना चाहिए, अच्छा निर्देशक होना चाहिए, अच्छे कलाकार होने चाहिए, संगीत अच्छा होना चाहिए, ठीक है, एक अच्छी कहानी होनी चाहिए, ठीक है, और कहानी से किसी आदमी को सीख देनी चाहिए। ये सारी चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण रखती है एक अच्छी फिल्म को बनाने में। दीवार में अमिताभ बच्चन की आवाज़ के लिए बहुत सारे विशेष तकनीक का इस्तेमाल किए गए, ठीक है, मंदिरों की आवाज़ के लिए आपको पता है कि ये जो आवाज़ वगैरह निकाल उस फिल्म उस, उस समय 1975 में जब फिल्म रिकॉर्ड की जा रही थी फ्रेंड, तो उस समय आवाज़ के लिए, ठीक है, प्रकृति के आवाज़ों की, ठीक है, वो लेना पड़ा, प्रकृति की सहायता लेनी पड़ी आवाज़ों के लिए, जैसे मंदिर में घंटियों की आवाज़ हो गई, ठीक है, हवा की आवाज़ हो गई, बहुत सारी चीज़ें, झील नल, मतलब ये जो फिल्मों में जो जो किरदार निभाए गए हैं वो सजीव वर्तमान वर्तमान में सॉरी प्रकृति के सजीव से लिया गया है, ठीक है। जैसे फिल्म में मंदिर मुंबई शहर की जीवन यापन के बारे में बताया गया है, ठीक है, कैमरे की सहायता से दिखाया गया है। हिंदी सिनेमा में कई फिल्में बनी, लेकिन नैतिकता आदर्श को लेकर जो बनी फिल्म थी ये फिल्म दीवार, ये सबसे ज़्यादा फेमस हुई। इस फिल्म में जावेद अख्तर और सलीम लेखन कला और निर्देश और लेखकों के लिए दृष्टि थी, ठीक है। इस फिल्म में जो जावेद अख्तर थे और सलीम, जिन्होंने लेखन कला को इतनी अच्छी कहानी लिखी फ्रेंड, ठीक है, ये निर्देशकों और लेखकों के लिए नई दृष्टि थी कि आप फिल्मों को नई दृष्टि से देखिए। जो निर्देशक हैं, जो कलाकार, जो आने वाले नए निर्देशक कलाकार हैं, लेखक हैं, उनके लिए उन्होंने एक मिसाल कायम कर दी थी। किसने? जावेद अख्तर और सलीम ने ये कहानी मिलकर लिखी थी। फिल्म में जीवन के एक भाग को कैमरे की सहायता से दिखाया गया है, ठीक है। ये फिल्म में एक कैमरे की सहायता से जीवन में जो घटती है सारी समस्याएं वगैरह वो फिल्म में दिखाई गई है। यह ऐसी फिल्म साबित हुई जिसने अमिताभ बच्चन और शशि कपूर के जीवन को पूरी तरीके से बदल दिया। तो यही फिल्म में ये था फ्रेंड, ठीक है। तो बाकी फिल्मों में जल्दी जल्दी कराने वाला हूँ क्योंकि आपके पेपर बहुत नज़दीक आ गए हैं फ्रेंड। तो मेरी ये कोशिश रहेगी कि जल्दी जल्दी मैं आपके सारे क्वेश्चन करा दूँ और थोड़ा सा आप सपोर्ट करिए फ्रेंड, ठीक है। मैं इतना आपके लिए, आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूँ तो थोड़ा आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि इस चैनल को थोड़ा आप सपोर्ट करें।
और बाकी मैं आपको सपोर्ट करता रहूँगा, ठीक है। ऐसे ऐसे अच्छी अच्छी वीडियो लेके आता रहूँगा आपको, जो पेपर में सहाय सहायता देंगे। तो अंत में यही बोलूँगा, लाइक करें, शेयर करें, ठीक है, और अच्छे से तैयारी करना शुरू कर दे फ्रेंड, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।